Hello everyone, finally TYB.com का जो result है वो आ चुका है and काफी सारे बच्चों को result देखने में problem हो रहा है तो इसके लिए ये वीडियो में आपको prepare करके दे रहा हूँ, तो ध्यान से देखे कैसे हमको result को देखना है How we can check our result, सबसे पहले जो website है उसका link में description में डाल रहा हूँ MUMresults.in, this is the website जहां पर आपको Mumbai University का B.com का जो result है वो देख लेना है कैसे result को देख करना है, सारे steps को ध्यान से देखे, ताकि आपको overall result देखने में काफी सारे जो दिक्कते हो रही है बच्चों को site open नहीं हो रही है, usually जब website पे काफी सारे बच्चे एक साथ आते है, तो यह problem face होता है तो आपको सबसे पहले इस website पे जाना है, link description में दे रहा हूँ, वहाँ से सीधा आप इस website पे जा सकते है सबसे पहले website पे जाने के बाद थोड़े दे रुखना, panic मत होना, because website खुलने को थोड़ा डाइम लगता है, मैं wifi से connected हूँ, फिर भी यहाँ पे मुझे 3-4 minutes लग गए website को लोड होने में जैसे यह website लोड हो जाएगी, जैसे यह सारा data आपके सामने आपको देखने मिलेगा, इसके बाद आपको सबसे last में जाना है, सबसे last में 61 नंबर में जो code है 2C00145, यह code पे आना है, और यह code पे आने के बाद आपको यहाँ पे सभी seat numbers दिखेंगे, अभी आपको सबसे पहल आपको अले hall ticket देखना है, hall ticket लेकर बैठना है आपको, और उसमें b.com, semfy, cbcs, proper seat number आपके है, उसी seat number के series में आपको click करना है, जिस शीरीज में आपका seat number है, जैसे कि अगर 10000101 से लेके 1006627, इसके range के बीच में अगर आपका number होगा, तो आप first link को click करेंगे, जैसे ही हम first link को click करेंगे तो वैसे ही आपके सामने एक PDF खुल जाएगा और ये PDF लोड होने में time ले रहा है तो panic ना हो मेरे पास भी time ले रहा है आपके पास भी time लेगा काफी ज़्यादा time ले सकता है लेकिन आपको इसी तरीके से ये result को देखना है अभी मैं फिलाल इसको close कर देता हूँ because काफी सारे बच्चे इस website पे अभी है इसके लिए अगर आप जैसे ही link को click करते हो website लोड होने में काफी ज़्यादा time ले रहा है तो accordingly आप अपने base पे अपनी जो भी seat number है उसी link पे click करे और थोड़े देर wait करे ताकि आपको भी पता चले कि आपका result overall क्या है फिर में एक video लेके आऊंगा कि अभी result लगने के बाद जिनको भी केटी लगी है उन्होंने किस तरीके से focus करना चाहिए जिनको केटी नहीं लगी है उन्होंने 7-6 के उपर कैसा focus करना चाहिए तो nevertheless कोई tension लेने के आपको जरुरत नहीं है अगर केटी लगी भी है तो भी आपको किस तरीके से वो केटी को clear करना है सारी चीज़े guide करूँगा इस channel के साथ जुड़े रहे आपकी केटी clear करने के लिए ये channel आपको काफी help कर सकता है तो all the best to all of you and congratulations for all the TYB.com Semfy winners जो those who have cleared the exam and those who have not cleared the exam don't worry आपके पास और एक चांस है additional exam में आप बेटके इसको clear कर सकते हैं लेकिन वो सारी गलती आप फिर से ना करें thank you very much next video में मिलेंगे जिसमें हम discuss करेंगे हमारे आगे का action plan क्या होना चाहिए आगे की strategy क्या होने चाहिए thank you bye bye take care